अब तक हमने बात की एसीड्स के बारे में अब हम बात करने जा रहे हैं बेसीज के बारे में तो एसीड्स के बारे में कासी कुछ हम पढ़ चुके हैं उनके क्लासिफिकेशन प्रोपर्टीज तो बेसीज के बारे में बहुत सी बाते हैं ऐसी अब आसान हो जाएंगी कि हम इस तोपिक को बहुत जल्दी कर पाएंगे उससे half time में अब अपना ये complete होने वाला है सबसे तहले basis की definition basis की definition क्या है जो aqueous solution में OH negative ion provide करते हैं वही और इन इस वाली the substances which provide OH negative ion in aqueous solution जो aqueous solution में OH negative ion produce करें वह है basis classical के नुसार क्या है incurred taste अपनी पहली बात हुई थी भी खटी कडवी बात करेंगे खटी बातने तो होगी अब कडवी बातों का number है bitter taste होता है basis का और sopy touch है जैसे साबून होता है वैसे अगर टच करके देखोगे तो sopy touch होता है basis का और ये जो OH negative ions है ये तो लिखी दिया कि aqueous solution में ये आपको मिलेंगे ऐसे ही hydronium ions जो acid के हैं वो भी आपको aqueous solution में मिलते हैं अब देखो एक और word आपता है इससे मिलता है जोलता alkali तो कई बार क्या होता है बहुत से बच्चेश confusion में रहते हैं कि alkali और base एक ही चीज़ है जब कि ऐसा नहीं है कुछ basis ऐसे होते हैं जो पानी में घुल जाते हैं आप उनको बोल के देखोगे तो वो घुल जाएंगे soluble होते हैं जो water soluble bases होते हैं उनको alkalis कहा जाता है सब alkalis ही होते है यानि कि all alkalis are bases बट all the bases are not alkalis सभी bases water में घुल जाएं पानी में घुल जाएं ये जरूरी नहीं है इसलिए सब alkalis तो bases होते हैं लेकिन सारे bases alkalis नहीं होते हैं कौन-कौन से है alkalis जो भी water के अंदर soluble है कई ऐसे हैं जो water के soluble नहीं है नहीं है तो alkalis भी नहीं है जैसे cuo copper का oxide है ये base है zno pbo फिर pboh hold twice या iron का है feoh hold twice या फिर cu का ही है cuoh hold twice ये कुछ ऐसे bases हैं जो water में soluble नहीं है not water soluble और water soluble नहीं है नहीं है इसका मतलब ये alkalis भी नहीं है they are not alkalis इनको आप alkalis की category में नहीं रखेंगे जो water में soluble है इनहीं को रख सकते हैं के बलब अब इसकी classification जो completely ionized होते हैं वो क्या है strong bases है और weak bases क्या है जो completely ionized नहीं होते हैं they are partially ionized वो है weak bases जैसे koh है ये strong base है naoh है strong base है पूरी तरह ionized होगा completely weak कोन से हैं जैसे nh4oh है ये weak base है जो acid में बात थी वही है degree of dissociation होगा पूरी तरह टूटेंगे वो क्यों बाते हैं आपने याद रखना है जो alkalis metals है lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium और alkaline earth metals है beryllium, magnesium, calcium, stoncine ये जो है इनके bases strong होते हैं और बाकी क्या होते हैं weak होते हैं तो strength के base पर दो type के हैं ये strong और weak next on the basis of concentration ये भी विल्कुल आसाम है आप आसानी से बता सकते हैं एक होगे concentrated और दूसरे हैं dilute concentrated कौन से हैं जिसमें base जदा है more base water कम है less water तो dilute कौन से हैं जिसमें water जदा है more water is present base कम है less base ये classification है इसके बाद है अपना acidity ये बात आपने याद कर ली होगी कि acid की basicity होती है और base की acidity होती है तो तीसरा है based upon acidity और acidity की definition अब क्या होगी कि कितने OH negative ions आपको मिल रहे है याने कि number of replaceable OH negative ions OH negative ions कितने replace होते हैं वही आपकी acidity है तो पहले होगा शुरू करते हैं classification is based पे monoacidic monoacidic means acidity is one example देख लो KOH आपनाइज करो तोड के देखो K positive OH negative कितने OH negative मिल रहे हैं आपको one it means इसकी acidity है one NaOH तोड़ देख लो Na positive OH negative कितने OH मिल रहे हैं एक तो acidity क्या है इसकी एक दूसरा है diacidic diacidic means 2 OH negative आपको मिलने वाले हैं जैसे Mg OH hold twice इनको break कर दो आप तोड़ो क्या बनेगा Mg 2 positive और OH negative कितने हैंगे 2 So its acidity is 2 इसकी acidity 2 आगी इसी टरह Cu OH hold twice इसमें भी आपके पास क्या हैगी 2 आएगी PB OH hold twice कितने हैगी 2 आएगी तीसरा है triacidic triacidic means 3 है आपकी acidity इसमें acidity is 3 3 OH negative आपको मिलने वाल है यहाँ से जैसे example है ALOH hold twice aluminum hydro क्या आपने गादेखो aluminum की 3 equivalency 13 है 283 और OH negative कितने मिल रहे हैं आपको इसमें 3 मिल रहे हैं इसलिए आपकी acidity आपके का होगी 3 होगी याने के monoacidic ऐसे basis जिनमें 1 OH negative मिलता आपको आइन diacidic 2 OH negative आइन आपको मिलेंगे triacidic means 3 OH negative आइन आपको मिलेंगे तो यह है basis का classification strength concentration और किसके बेस पे है acidity के बेस पे है जल्बी से अभी इसकी properties properties भी कर लेते हैं बिलकुल आसान है तो properties वही बात पहले तो physical properties इक पड़े में इनकी और physical properties के बाद एक गुए इनकी reaction देखेंगे मैंने तो properties में पहली अभी लिका था वही बात पिर से आगी वही पहली property है क्या बढ़ रहे है we are studying properties of basis properties कहता है तो पहली है टेस्ट के बारे में है bitter taste है कर गए होते हैं basic दूसरा अगर touch करके देखोगे तो साबुन जैसे होते हैं they have sopy touch तीसरा जैसे acid conduct करते हैं वैसे ही basis भी conduct करते हैं electricity को they conduct electricity acid क्या करते हैं next property blue litmus को red में बदलते थे ये क्या करेंगे they convert red litmus into blue red litmus को blue में ये change करते हैं और methyl orange को ये orange से yellow करते हैं अभी indicators में इन बहुत अगम detail से पढ़ेंगे कापी detail से पढ़ेंगे आपकी बुक के थोड़ा सा बाहर जाके पढ़ेंगे इंडिकेटर्स को वहाँ और methyl orange pin of thling red cabbage juice है ये सारी चीजें जी तरी भी indicators हैं इनके बारें पढ़ेंगे अब reaction की बात कर लेते हैं पहले reaction है इनकी acids के साथ reaction with acids अब ही हमने पढ़ी है जब acid और base मिलते हैं तो reaction का नाम है neutralization और इससे बनता है salt and water फिर भाई reaction भाई ये base है इसके साथ मिलाओ ये acid HCl क्या मिलेगा आपको NaCl plus H2O ये salt है ये water next reaction है इसकी ये क्या करते हैं bases atmosphere से CO2 को absorb कर सकते हैं और carbonate की formation करते हैं जैसे ये आलकलीज का जिकरह alkalis absorb CO2 ये CO2 को अपने अंदर ले लेंगे कहां से आएगी वह CO2 from air air से मिलेगी CO2 इनको उसको अपने अंदर ले लेंगे और carbonate बना लेंगे जैसे KOH आपके पास ये base दिया हुआ alkalis ये water soluble है CO2 तो ये CO2 क्या करेगा atmosphere में environment में जो है उसको अपने अंदर ले ले लेगा और सोसित कर लेगा और इससे बनाएगा carbonate K2 CO3 plus HO balance दिखाई नहीं दे रहा है तो कर देंगे balance हो जाएगा ये absorb कर सकते है CO2 को alkalis next reaction है अगर metals के साथ इनको मिलाएं तो ये hydrogen gas liberate करते हैं acid में भी यही था कि hydrogen gas liberate होती थी base में भी यही है कि upon reacting with जब ये react करते हैं इसके साथ active metals के साथ on reacting with active metals hydrogen gas is liberated hydrogen gas liberate होती इसमें acid में भी होती थी bases में भी होती है जैसे zinc है इसको आप react करवाऊ 2 NaOH इसके साथ तो hydrogen gas तो है और एक compound बने का sodium zincate जिसका formula है Na2 ZNO2 लेगिन में भी यही थी कि जब आप active metals के साथ react करवाएंगे bases को तो hydrogen gas liberate होती है इसका नाम है sodium zincate ये थी basis की chemical reactions और physical properties भी सारिया गी तो ये था basis इसमें ज्यादा time नहीं लगा आपना क्योंकि acid में हम बहुत सारी बातें इसके बारे में पढ़ चुके थे पहले में है रज़ाइब आप रहाएंगे जब झागारे अधारे में अवी एखवाब जप उड़ाई इसके अप्सके आप बहुत कि आप झाम है तो ये ये नहीं और में और दो झाप झाल झाल